मूवी की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि वर्ल्ड वॉर टू के समय बर्लिन में द फियरर हिटलर बैठा होता है। उसी के साथ होता है एक behavioural scientist Koppel. Hitler Koppel को बताता है कि नाजी सैल्यूट तो आउट फैशन हो गया है, पर लोगों को एटलीस्ट अपने हाथ जोड़कर उसको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। हिटलर लोगों के ग्रीटिंग जेस्चर से नाराज होता है। वो कहता है कि उसने हर वो चीज़ करी जिससे दुश्मनों का नामो निशान मिट जाए, वो दुश्मन जिन्होंने उसके देश की मिट्टी को अपवित्र किया, पर जर्मन्स की एग्जिस्टेंस उसके समझ के बाहर थी और उसे टेंशन होती है कि वो अभी बर्लिन में है जो कि एनिमी ग्राउंड है। अगले सीन में हिटलर आंखें खोलता है। वो किसी फॉरेस्ट में जमीन पर पड़ा होता है। वो आसमान में देखता है तो दुश्मनों के जहाज वहां नहीं होते और वो सोचता है शायद वो आराम करने चले गए होंगे। एकदम से एक फुटबॉल उछलते हुए उसके पास आती है और साइड में आकर रुक जाती है। वो उठता है और झाड़ियों की तरफ से एक बिल्डिंग की ओर बढ़ने लगता है। फिर उसके पास तीन बच्चे आ जाते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या वो ठीक है। हिटलर उन बच्चों से स्ट्रीट का रास्ता पूछता है। उसी दौरान एक फैबियन नाम का रिपोर्टर अपने कैमरा में बच्चों की वीडियो बना रहा होता है और वीडियो में पीछे की साइड हिटलर भी रिकॉर्ड हो जाता है। हिटलर अपनी कैप पहनता है और सोचता है कि उसे जल्द से जल्द अपने बंकर में पहुंचना होगा और वो आगे बढ़ने लगता है। फिर वो रास्ते पे मोनोव्हील बाइक चलते हुए देखता है, जिससे हिटलर बहुत आश्चर्य में पड़ जाता है। आगे चलकर वो देखता है कि लोग उसकी फोटो और वीडियोस कैप्चर कर रहे हैं। हिटलर सोचता है कि युद्ध की वजह से सारे लोग पागल हो गए हैं। फिर हिटलर अपने हाथों से एक मॉडर्न कार को छूकर देखता है और सोचता है कहीं वो कोमा में तो नहीं है, कहीं वो युद्ध हार तो नहीं गया। फिर वो समझ जाता है कि उसके आसपास कुछ अजीब है और अलर्ट हो जाता है। साथ ही हिटलर अपने सराउंडिंग की ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश करता है। फिर हिटलर एक आदमी से चांसलरी का पता पूछता है, पर वो आदमी हिटलर के साथ फोटो खिंचवाने लगता है। इतने सारे लोगों का एक साथ उसकी फोटो लेना उसे डिस्टर्ब कर देता है। हिटलर आगे बढ़ता है तो देखता है कि एक लेडी जर्मन लैंग्वेज में फ़ोन पर बात कर रही है। तो हिटलर उससे पूछता है कि आज क्या डेट है, पर वो औरत डर जाती है और हिटलर पर पेपर स्प्रे छिड़क देती है। हिटलर दर्द के मारे चिल्ला उठता है, उसकी आंखें लाल हो जाती हैं, सब धुंधला दिखने लगता है। वो किसी तरह पास की एक न्यूज़पेपर शॉप में जाकर डेट देखता है, जिसे देखकर हिटलर शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि डेट होती है 23 अक्टूबर 2014 और सदमे में जमीन पर गिर जाता है। सीन आता है एक टीवी स्टेशन के हेड कार्नर का, जो मिस्टर क्रिस्टॉफ की तारीफ कर रहा होता है क्योंकि उसने अपने डिप्यूटी हेड की ड्यूटी बखूबी निभाई होती है। पर मैनेजिंग डायरेक्टर पोस्ट के लिए कार्नर किसी दूसरी लेडी को चुन लेता है जिसका नाम बेलिनी होता है। इस डिसीजन की वजह से क्रिस्टॉफ शॉक्ड हो जाता है और डिससेटिस्फाइड भी, इसलिए वो अपने ऑफिस में अपना गुस्सा एक स्ट्रगलिंग फिल्म मेकर पर निकालता है जो कि फैबियन होता है। फैबियन अपने बॉस को समझाने की खूब कोशिश करता है, पर फिर भी उसे फायर कर दिया जाता है और बॉडीगार्ड्स उसे बाहर फेंक देते हैं। कुछ टाइम बाद हिटलर न्यूज शॉप पर उठता है और शॉपकीपर से डेट पूछता है। शॉपकीपर कंफर्म करता है कि आज की डेट 23 अक्टूबर 2014 ही है। इन सभी इवेंट से कंफ्यूज होकर हिटलर शॉप ओनर से पूछता है कि क्या तुमने मुझे किडनैप किया है। वो सोचता है जरूर ये कोई दुश्मन की चाल है। हिटलर शॉपकीपर को कहता है कि अगर वो दुश्मनों का साथी हुआ तो हिटलर उसे जान से मार देगा। पर शॉपकीपर हिटलर को एक चॉकलेट देता है और बड़ी स्ट्रगल के बाद हिटलर उसे खोल भी लेता है। वो चॉकलेट को सूंघ कर देखता है और कहता है कि ये तो इंडस्ट्रियली प्रेस्ड ग्रेन है और शॉपकीपर से पूछता है कि क्या अभी भी ब्रेड की शॉर्टेज है। शॉपकीपर हिटलर से पूछता है कि क्या तुम किसी मूवी के लिए शूट कर रहे हो।
शॉपकीपर कहता है कि तुम बिल्कुल हिटलर जैसे दिखते हो, जिस पर हिटलर कहता है कि वो हिटलर ही है, द फियरर। उसके बाद हिटलर एक टर्किश न्यूज़पेपर देखता है। शॉपकीपर उसे बताता है कि उसके ज़्यादातर कस्टमर्स टर्किश हैं, इसलिए वो टर्किश न्यूज़पेपर रखता है। हिटलर सोचता है कि Germany में टर्किश लोग कैसे आ सकते हैं। फिर हिटलर न्यूज़पेपर पढ़कर इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने लगता है। वो एज्यूम करता है कि वो वार हार चुका है, इसलिए Germany एक क्लमसी वुमेन के हाथ में चला गया है जो लीडर बनने के बिल्कुल लायक नहीं है। वो और दुखी हो जाता है जब उसे पोलैंड की एग्जिस्टेंस के बारे में पता चलता है। वो सोचता है कि युद्ध का कोई ज़्यादा फायदा नहीं हुआ, war is totally waste. Scene shift होता है फैबियन पर, जो अपनी सॉकर की वीडियो देख रहा होता है और नौकरी जाने की वजह से दुखी होता है। उसकी माँ वहाँ आकर उसे कहती है कि कुछ ही सालों में तुम्हें यूट्यूब पर काम मिल जाएगा, दुखी मत हो। तभी उसकी माँ उसे वीडियो पॉज करने के लिए कहती है क्योंकि उसने हिटलर को नोटिस कर लिया होता है। फैबियन बिल्कुल दंग रह जाता है कि कोई इंसान बिल्कुल हिटलर जैसा कैसे दिख सकता है। शॉप में शॉपकीपर हिटलर को न्यूज़पेपर रखकर बाहर खड़ा होने को कहता है। हिटलर शॉपकीपर का इंस्ट्रक्शन सुनकर गुस्सा हो जाता है। फिर शॉपकीपर हिटलर को कहता है कि अपने कपड़े साफ करो, ये बहुत सड़ गए हैं। फिर हिटलर एक लॉन्ड्री में जाकर अपने कपड़े साफ करने को कहता है। हिटलर उनसे कोई और कपड़े मांगता है क्योंकि वो नेकेड बाहर नहीं जा सकता। आगे हम देखते हैं कि हिटलर उसी शॉपकीपर के पास जा रहा होता है, एक जीन्स, स्वेटर और आर्मी कैप पहनकर। बड़ा ही अजीब कॉम्बिनेशन है। दूसरी ओर फैबियन किसी तरह हिटलर का पता निकालकर और शॉप में उसका इंतजार कर रहा होता है। अब करीब से हिटलर का चेहरा देखकर फैबियन बिल्कुल हैरान हो जाता है। फैबियन हिटलर से पूछता है, क्या मैं तुम्हारी वीडियो बना सकता हूँ? बस तुम्हें Germany की गलियों में घूमना है। और हिटलर मान जाता है। फैबियन अपनी माँ से कुछ पैसे और एक कार लेता है और हिटलर के साथ अपनी जर्नी चालू कर देता है। दोनों एक होटल में जाते हैं जहाँ हिटलर एक टेलीविजन को देखकर पागल सा हो जाता है। उसने ऐसी चीज़ पहले कभी नहीं देखी होती। ये सच में बहुत फनी सीन है। हिटलर डिसाइड करता है कि वो फैबियन की प्रेजेंटेशन में पॉलिटिक्स पर अपने विचार रखेगा। हिटलर अलग अलग जगहों पर जाता है, अलग अलग लोगों से पॉलिटिक्स के बारे में उनके विचार पूछता है। इतने सारे लोगों के इंटरव्यू लेने के बाद हिटलर को पता चलता है कि उसके यहाँ ना होने पर डेमोक्रेसी ने लोगों को कुछ भी खास अफेक्ट नहीं किया। वो लोगों के अंदर एक दबा हुआ गुस्सा और असंतोष का भाव देखता है, वही भाव जो 1930 के लोगों के अंदर था। लोग हिटलर को कंट्री के इमिग्रेंट्स यानी दूसरे देशों से आए शरणार्थी की प्रॉब्लम बताते हैं, जिससे हिटलर अपने आइडियाज लोगों को समझा देता है। उसका आइडिया होता है mixing the races doesn't work. अगले सीन में फैबियन हिटलर की स्ट्रेंज मूछों के बारे में पूछता है तो हिटलर बताता है कि वो अपनी मूछों को कुछ इस शेप में काटता है जिससे वो गैस मास्क जैसी लगे। थोड़ी देर बाद फैबियन और हिटलर एक फार्म में होते हैं जहां एक कुत्ता हिटलर को काट लेता है। हिटलर को गुस्सा आ जाता है और वो कुत्ते को शूट कर देता है। फैबियन उसको डांटता है और उससे गन ले लेता है। जैसे जैसे टाइम बीतता है फैबियन का कैश खत्म हो जाता है, पर उसे एक आइडिया आता है। वो आने जाने वाले लोगों को रोककर हिटलर से उनका स्केच बनवाता है, पर हिटलर उनकी सार्कास्टिक और फनी स्केच बनाता है जिससे लोग हंसते हैं और उन्हें पैसे देते हैं। वो पैसे जमा करके बाद में फिर से अपनी ट्रिप चालू करते हैं। अगले सीन में फैबियन हिटलर की क्लिप क्रिस्टोफर को दिखाता है। फैबियन ने जब से वीडियो इंटरनेट पर डाली होती है तब से वो करोड़ों व्यूज बटोर चुकी होती है। क्रिस्टोफ व्यूज देखकर सरप्राइज हो जाता है और फैबियन से हिटलर का नाम और फोन नंबर पूछता है, पर हिटलर से मिलने के बाद क्रिस्टोफ उसे एक पागल कहता है और उसे वहां से निकलने को कहता है। जाने से पहले हिटलर डायरेक्टर के ऑफिस में घुस जाता है। वहाँ वो डायरेक्टर से कहता है कि हमें साथ में जर्मनी को बचाना चाहिए। बेलिनी को आइडियाज पसंद आते हैं, इसलिए वो हिटलर से उसका प्लान पूछती है। आइडियाज सुनकर बेलिनी अपने असिस्टेंट को ऑर्डर देती है कि जल्द से जल्द एक प्रॉपर टीवी फॉर्मेट बनाओ जिससे हिटलर अपने आइडियाज शेयर कर पाए। अगले सीन में फैबियन क्रिस्टोफ को धमकाता है। वो कहता है या तो मुझे नौकरी दे दो वरना हिटलर को मैं लेकर यहाँ से चले जाऊंगा। ये सुनने के बाद क्रिस्टोफ उसे किचन बॉय की नौकरी दे देता है, इस शर्त पर कि जब कोई नई एडिटोरियल वैकेंसी आएगी तो वो उसे प्रमोट कर देगा। कुछ समय बाद हिटलर को टीवी स्टूडियो में एक टेबल दिया जाता है। क्रिस्टोफ कंप्यूटर चलाने में हिटलर की हेल्प करने के लिए वहाँ क्रोमियर को बुलाता है। हिटलर अपने जमाने के कंप्यूटर्स को याद करता है और कंप्यूटर इन्वेंशन को वन ऑफ द ग्रेटेस्ट बताता है। क्रोमियर हिटलर का ईमेल बनाने की कोशिश करती है, पर यह यूजर नेम पहले से यूज कर रखा होता है। हिटलर उसके नाम को चोरी करने वालों पर गुस्सा करता है और क्रोमियर से न्यू रेक्स चैंसलरी नाम यूज करने को कहता है क्योंकि उसे ये नाम अच्छा लगता था। क्रिस्टोफ डिसाइड करता है कि वो हिटलर को एक लाइव कॉमेडी शो पर भेजेगा जिसका नाम होता है वाह डूड। क्रिस्टोफ अभी भी नाराज होता है क्योंकि बेलिनी का प्रमोशन हुआ होता है ना कि उसका, इसलिए बेलिनी के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करने के बारे में सोचता है। वो प्लान करता है कि डिबेट में रेसिज्म, भेदभाव को घुसा दिया जाए, ज्यूस के ऊपर सार्कास्टिक जोक्स मारकर, जिसके बाद हिटलर को बाहर निकाल दिया जाएगा। शो स्टार्ट होता है और विटिंगम शो का होस्ट हिटलर को स्टेज पर बुलाता है। ऑडियंस हिटलर की अपीयरेंस देखकर आपस में फुसफुसाने लगती है, पर जब हिटलर ऑडियंस को घूरता है उसका आई गेज देखकर पूरा हॉल शांत हो जाता है। जल्द ही हिटलर बोलना स्टार्ट करता है, पर वो नहीं जो स्क्रिप्टेड होता है, बल्कि वो ऑडियंस को सच बता देता है कि उसे ज्यूस के ऊपर जोक मारने को कहा गया है, पर वो ऐसा नहीं करता। वो कहता है कि टेलीविजन ह्यूमंस की बनाई गई सबसे अमेजिंग इन्वेंशन है, पर जो शोज लोगों को दिखाए जाते हैं वो बिल्कुल बकवास होते हैं। वो गरीबी और अनएम्प्लॉयमेंट जैसे टॉपिक्स पर बात करता है। वो कहता है कि लोग डिस्ट्रक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं और उन्हें पता भी नहीं चल रहा। हिटलर इन सब प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की बातें करता है और वहाँ मौजूद हर इंसान उसके लिए तालियां बजाता है। हिटलर की पॉपुलैरिटी से विटिंगन जलने लगता है। आगे बेलिनी क्रिस्टोफ से कहती है कि हिटलर को हर शो में ब्रॉडकास्ट किया जाना चाहिए। क्रिस्टोफ परेशान होता है क्योंकि हिटलर को डाउनग्रेड करने का उसका प्लान फेल हो जाता है। आगे हम देखते हैं कि हिटलर अलग अलग टीवी शोज पर इंटरव्यू देने लगता है। वो बताता है कि उसका मोटिव है जर्मनी को एक बार फिर से ग्रेट बनाना। कुछ ही समय में हिटलर की पॉपुलैरिटी स्काई रॉकेट हो जाती है और अब वो पॉलिटिशियंस और पार्टी लीडर्स के बीच उठने बैठने लगता है। वो अपने आइडियाज के जरिए सबको इम्प्रेस कर देता है। दूसरी ओर क्रिस्टोफ बहुत एक्साइटेड हो जाता है जब उसे पता चलता है कि टीवी स्टूडियो पर डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी और पुलिस आई है। पुलिस वहाँ हेट लॉज वायलेशन के रिगार्डिंग आई होती है। बेलिनी पुलिस से पूछती है कि अब क्या किया जा सकता है। तभी क्रिस्टोफर बीच में कूद कर बोलता है कि शो को कैंसिल करना होगा, पर डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी कहता है कि शो कंटिन्यू रखा जा सकता है, जिससे बेलिनी की सांस में सांस आ जाती है। पर क्रिस्टोफ नकली का मुस्कुराने लगता है। जब डीए वहां से निकल जाता है, क्रोमियर क्रिस्टोफर को एक लेटर देती है जो उस डॉग की पेमेंट का प्रूफ होती है जिसे हिटलर ने मार दिया था। क्रिस्टोफ पेपर देखकर बहुत खुश हो जाता है क्योंकि उसे हिटलर और बेलिनी के लिए प्रॉब्लम खड़ी करने के लिए एक और मौका मिल जाता है।
आगे हिटलर एक टीवी प्रोग्राम पर होता है जहां उससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इंटरव्यूअर हिटलर से कहता है कि उसकी हर करतूत को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। इंटरव्यूअर हिटलर की डॉग शूटिंग वाली वीडियोस वहां चला देता है, जिससे वहां मौजूद ऑडियंस बहुत डिस्टर्ब हो जाती है। हिटलर गुस्सा होकर इंटरव्यूअर को डराता है कि जो हाल उसने उस कुत्ते का किया वही हाल इंटरव्यूअर का भी कर देगा। हिटलर आगे कहता है कि वो इंटरव्यूअर को बर्बाद कर देगा और उसके स्टूडियो को टैंक्स के लिए एक पार्किंग लॉट बना देगा। हिटलर की बेइज्जती देखकर क्रिस्टॉफ खुश हो जाता है। इस खतरनाक से इंटरव्यू के बाद बेलिनी को फायर कर दिया जाता है और क्रिस्टॉफ को नया मैनेजर बना दिया जाता है। उसके बाद हिटलर फैबियन के साथ उसके घर में रहने लग जाता है। वो इन दिनों का सारा एक्सपीरियंस, अच्छा बुरा, सब एक बुक में लिखता है। तीन महीने बाद सब लोग एक मीटिंग में होते हैं जहां कंपनी के मैसिव लॉस के बारे में डिस्कशन हो रहा होता है। क्रिस्टॉफ सोचता है कि विट्जिगमन का शो उन्हें दोबारा प्रॉफिट में ला सकता है, पर एक एम्प्लॉय क्रिस्टॉफ को बताता है कि विट्जिगमन ने जॉब छोड़ दिया है, तो क्रिस्टॉफ अपने सेलेक्टेड एम्प्लॉयज पर भड़कता है। तभी स्टाफ में से एक बंदा सजेस्ट करता है कि क्यों ना हिटलर को वापस लाया जाए और क्रिस्टॉफ को सजेशन पसंद आता है। क्रिस्टॉफ हिटलर को ढूंढने निकलता है और फैबियन को कहता है कि वो हिटलर की मूवी पर साढ़े सात करोड़ रुपए लगाएगा, पर रिटर्न में हिटलर की मूवी क्रिस्टॉफ के चैनल पर चलनी चाहिए। हिटलर और फैबियन क्रोमियर के घर जाते हैं, जहां क्रोमियर की मां हिटलर को पहचान लेती है। वो हिटलर को हत्यारा बुलाकर उस पर चिल्लाती है, उसे वहां से चले जाने को भी कहती है। अगले सीन में हिटलर कार में कहता है कि वो सरप्राइज्ड है कि क्रोमियर एक जूस है। वो जूस के बारे में गलत गलत बातें करने लगता है, उन्हें जानवर बोलता है। फैबियन ये सब देखकर डिसअपॉइंट हो जाता है। सेट पर फैबियन हिटलर को कहता है कि उसे रिप्ले करना है कि वो यहाँ तक कैसे पहुंचा। वो पूछता है कि जब बॉल तुम्हारे पास आई उससे पहले क्या हुआ था, पर हिटलर को कुछ याद नहीं होता। उसी रात हिटलर सेट से बाहर आता है, पर वहीं कुछ चोर आ जाते हैं। हिटलर उन्हें कहता है कि तुम जैसे लोगों ने ही जर्मनी को बर्बाद कर रखा है। तभी वो गुंडे हिटलर को एक घूंसा मार देते हैं और हिटलर वहीं चित्त पड़ जाता है। जब उसकी आंखें खुलती हैं तो वो हॉस्पिटल बेड पर होता है और उसके सामने बेलिनी होती है। दूसरी ओर फैबियन अपनी रिकॉर्डेड वीडियो को फिर से देखता है। वो जूम करके देखता है तो उसे पता चलता है कि हिटलर झाड़ियों से उठ रहा है। फैबियन उसी जगह पहुंचता है जहां हिटलर उठा था, ये जानने के लिए कि उससे पहले क्या हुआ था। वहीं फैबियन एक बोर्ड देखता है जो बताता है कि ये हिस्टोरिकल लोकेशन वही है जहां हिटलर का बंकर था। फैबियन हॉस्पिटल की तरफ भागता है, पर बेलिनी उसे बताती है कि हिटलर तो शूटिंग करने निकल गया। फैबियन बेलिनी को बताता है कि वो सच का Adolf Hitler है, पर बेलिनी उस पर यकीन नहीं करती। फैबियन बेलिनी को समझाते समझाते पागलों की तरह बिहेव करने लगता है। गार्ड्स उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं पर वो भाग निकलता है। फिर फैबियन सेट पर पहुंचता है और हिटलर के ऊपर बंदूक तान देता है। वो हिटलर को कहता है कि तुम असली हिटलर हो, पर हिटलर कहता है कि उसने कभी अपनी आइडेंटिटी नहीं छुपाई। फैबियन कहता है कि हिटलर लोगों को मूर्ख बनाता है, पर हिटलर रिप्लाई करता है कि पब्लिक उसी को लीडर चुनती है जो उनके आइडियाज़ और थिंकिंग से मैच होता है। फिर फैबियन हिटलर को एक बिल्डिंग के टॉप पर ले जाता है और हिटलर को एक जल्लाद बताता है। हिटलर रिप्लाई में कहता है कि ऑर्डिनरी लोगों ने एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बंदे को देश की कमान दी है, उस पर विश्वास करके। गुस्से में फैबियन हिटलर को शूट कर देता है, जिससे वो बिल्डिंग से नीचे गिर जाता है। जल्द ही हिटलर की आवाज़ फैबियन के कानों में पड़ती है, जो कहती है कि वो जर्मन्स का पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। और हिटलर जो अभी अभी नीचे गिर गया होता है वो फैबियन के पीछे खड़ा होता है।
तभी बेलिनी कट करने को कहती है और हर कोई चीयर करने लगता है। मतलब ये बस एक फिल्म शूटिंग चल रही थी और एक एक्टर फैबियन बनकर उसका एक्ट कर रहा था। अगले सीन में क्रोमियर फैबियन को एक मेंटल वार्ड में देखकर रो रही होती है। हिटलर और बेलिनी अपनी पिक्चर हिट होने के बाद सबको ऑटोग्राफ और इंटरव्यूज दे रहे होते हैं। जहाँ जहाँ से हिटलर जा रहा होता है वहीं लोग उसे एक स्माइल और रिस्पेक्ट से देखते हैं और यही हो जाता है इस मूवी का दी एंड। तो कैसी लगी आपको ये यूनिक सी मूवी ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए।